हेलो जी, सत श्री अकाल, welcome back to my channel. और ये सुबह का टाइम है और बहुत सारे कपड़े मैंने रात को धोए थे, वो सूखने के लिए फिर इसी तरह से डाल दिए। और सबसे पहला मेरा जो आ, काम है, रूटीन है मॉर्निंग, वो शुरू होता है इनकी लाइट ऑन करके इनको देखना। और जब ये इस तरह से ऊपर को भागते हैं ना, सब फिशेज़ एंड टर्टल भी भागता है ऊपर को खाने के लिए, तो फिर मुझे होता है कि हाय पता नहीं कब से इनको भूख लगी है, और फटाफट मैं इनको खाना देती हूँ और उसके बाद मेरा जो है वो रूटीन शुरू हो जाता है। कई बार बैठना पड़ता है, जो कुछ तेज़ वाली फ़िशेज़ हैं वो फटाफट से खाना खा जाती हैं और ध्यान में रखना पड़ता है कि कौन सी फ़िश है जो अभी तक खाना खा के नहीं गई है, और ये चेक करना पड़ता है। और आज तो टर्टल ने भी फटाफट से खाना खा लिया, नहीं तो कई बार ये पीछे रह जाता है। और उसके बाद जो है बस अपना बेसिक सा शुरू हो जाता है, अपना स्किन केयर वगैरह करती हूँ। स्किन केयर तो चलो अभी नहीं करती हूँ क्योंकि अभी फीवर रहता है ना हर टाइम पे, टाइफाइड की वजह से भी और स्ट्रेस इश्यूज़ की वजह से भी बॉडी ऐसे रहती है जैसे बॉडी दर्द हो रही हो, है ना, तो गर्म रहती है, तो कुछ काम करने को दिल नहीं करता है। और इन दिनों मेरा अभी मैंने योगा और एक्सरसाइज भी बंद की हुई है क्योंकि ठंड भी बहुत ज़्यादा थी और फिर मुझे दवाइयों की वजह से नींद बहुत ज़्यादा आती है। तो इन दिनों मेरा रूटीन जो है ना वो इतना हैवी नहीं है, थोड़ा सा ठीक ठाक ही है, लेकिन ट्रैक पे आ रही हूँ तो धीरे धीरे अभी मैं वॉक जो है फिर से शुरू करूँगी, जो 10-15 मिनट की वॉक है या अपना योगा है उसके हिसाब से शुरू करूँगी। और आप लोग मेरा जो है morning routine, early morning routine देखना चाहते हो तो वो मैं आपके साथ जल्दी ही प्रॉपर शेयर करना शुरू कर दूंगी, क्योंकि जब इतना लंबा गैप लिया है ना तो अभी तो जैसे कैमरा ऑन करना ही भूल जाती हूँ या ऑन कर भी लेती हूँ तो पता नहीं किधर किया होता है। कई बार बहुत सारा काम करके ख़त्म हो जाता है तो सोचती हूँ ओहो मैंने शूट तो कुछ किया ही नहीं है। ऐसी वाली चीज़ें जो है वो मेरे साथ हो रही हैं क्योंकि अभी बहल साहब जो है वो ड्यूटी चले गए हैं तो मैं घर क्लीन करने की तरफ मेरा मोटिव ज़्यादा हो गया है। सो, बस अभी छोटी छोटी चीज़ों की तरफ ध्यान दे रही हूँ, तो आ, कोशिश कर रही हूँ फटाफट से जो है वो बैक टू रूटीन हो जाऊँ और आपके साथ प्रॉपर चीज़ें शुरू कर दूँ। तो उसके बाद मैं आ गई थी किचन में और थोड़ा सा ल्यूक वार्म वाटर करूँगी और शुरुआत जो होगी मेरी वो खाली पेट दवाइयों के साथ होगी, क्योंकि ये वाली मेडिसिन्स हैं जो खाली पेट ही प्रेफर की गई हैं और उसमें थायराइड की मेडिसिन्स जो है वो अलग से हैं और होम्योपैथी की भी कुछ मेडिसिन्स हैं जो खाली पेट ही लेनी है, क्योंकि सुबह सुबह कुछ हार्मोन्स ऐसे होते हैं स्ट्रेस के जो रिलीज़ होते हैं कि सारा दिन आप दुखी रहोगे। तो ये वाली दवाइयाँ स्पेशल उस चीज़ के लिए है जब आप सो के उठते हो तो बहुत सारे हार्मोन्स को ये है जो है वो कंट्रोल करती हैं। तो इनके खाने का भी एक जो है वो तरीका होता है जिस तरह मतलब जिस तरह मुझे डॉक्टर ने समझाया है। और उसके बाद मैं गूंथूंगी आटा और गीज़र मैंने ऑन कर दिया था और जब तक वो पानी गर्म होगा और मेरी बॉडी थोड़ी जी है टेम्परेचर सेट होगा तब तक मैं किचन में छोटे छोटे जो है वो काम कर लेती हूँ। और आज खाने में जो है वो अपने खाने में जो बनाऊंगी मैं लंच के लिए बनाऊंगी ब्लैक चने बॉयल करके रखे हुए थे उनकी तरी और साथ में अपनी चपातियाँ तो बनेंगी बनेंगी और हरिथवी के लिए खाने में जो लंच में जाएगा उसके लिए जाएंगे उसके ब्रोकली राइस। उसे बहुत ज़्यादा ब्रोकली पसंद है और उसको फ्राइड राइस बहुत पसंद है, तो उसका थोड़ा सा कॉम्बो कर दूंगी। उसने बोला था कि मम्मा मुझे वही चाहिए। तो नहाने से पहले आटा वगैरह गूंथ के जो है वो रख जाऊंगी ताकि 10-15 मिनट का जो टाइम मिलता है उसमें ये सेट हो जाए। और उसके बाद नहा धो के अपना पूजा पाठ करती हूँ, जिसमें आधा पौन घंटा तो आराम से चल ही जाता है। पाठ जो मैं आजकल कर रही हूँ वो एक जपजी साहिब का करती हूँ और दूसरा करती हूँ अमृत बानी का, जिसको 40-45 मिनट लग जाते हैं। और उसके बाद मेरी किचन में जो है वो एंट्री हो गई है और मैंने पहले जो है वो ब्रोकली फ्राई करके रख ली थी और उसके बाद जो है वो फ्राइड राइस का तड़का लग रहा है, जो कच्ची घनी का सरसों का तेल, हरी मिर्च, प्याज, अदरक और लहसुन की 2 कलियां डाली थी मैंने। और उसमें जो है वो मैंने ब्रोकली फ्राई करके रखी थी मक्खन में, वो डाल दी है। आपस में जो है वो मिक्स कर दूंगी अच्छे से। और इसको मिक्स कर, आप इस टाइम पे भी ब्रोकली को फ्राई कर सकते हैं ढक के। और मेरी थोड़ी अध पक्की सी थी तो मैंने थोड़ा सा इसमें डाल के नमक वगैरह डाल के उसको ढक के रख लिया और उसी बीच जो भी अपना आटा हुआ था उसे सेट कर लिया। इन दिनों जो है ना बैल साहब जब अपने ट्रिप पे चले जाते हैं उसके बाद ना वैसे ही काम थोड़ा होता है, लेकिन मेरे लिए सफाइयों का काम बहुत बढ़ जाता है। जब बैल साहब यहाँ होते हैं तो घर की कोई भी क्लीनिंग नहीं होती और मेरा घर बहुत ज़्यादा मैसी हो जाता है, क्योंकि काम बहुत ज़्यादा हो जाता है। घर के साथ साथ शॉप भी देखनी है, बच्चे को भी देखना है और बच्चे की पढ़ाई भी देखनी है, है ना। तो ब्रोकली जब हो गई है तो उसमें मैंने डाल दिए हैं राइस, और ये राइस मैंने रात को ही पका के फ्रिज में रख लिए थे। इससे जो है वो फ्राइड राइस बहुत अच्छे बनते हैं। अगर उसी टाइम पे आप राइस बनाते हो तो फिर वो आपस में ना चिपक जाते हैं। और इसमें मैंने एक चम्मच डाला था टोमेटो सॉस का और थोड़ी सी मैंने सोया सॉस डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। इसमें नमक डाल दिया है। आ, मैंने जो चावल बनाए हैं बस हरिथवी के लिए ही बनाए हैं। एक कटोरी चावल मैंने लिए थे यहाँ पे, क्योंकि मैं ये वाले नहीं खाऊंगी, सॉस वगैरह मैं नहीं खाती हूँ, तो फिर मैं ज़्यादा भी नहीं बनाती। और उसके बाद एक साइड पे पानी जो है वो गर्म कर रही हूँ, जो हमारा पानी का बर्तन है उसमें गर्म करके डाल लूँगी और साथ ही में हरितवी की बॉटल के लिए। और उसके बाद मैंने कुछ भी शूट नहीं किया क्योंकि मेरा फ़ोन जो था वो बंद हो गया था। मैंने उसमें चेक किया, उसमें स्पेस बिल्कुल भी नहीं थी। तो फिर मैंने ये डायरेक्टली शाम को जो है वो शूट किया। फिर मैंने शॉप पे बैठ के सारा फ़ोन जो है ना वो अपना खाली किया। और शॉप से आते ही ऋत्वी को भूख लगी हुई थी, मुझे भी भूख लगी थी, तो मैं गावा कट कर रही थी। और मॉर्निंग का रूटीन ज़्यादा नहीं शेयर कर पाई, बस पूरा दिन में अब मैं क्या कर रही हूँ, एक एक कोना पकड़ के उसको साफ़ कर रही हूँ। आज तक मैंने बहुत सारे कोने जो है वो साफ़ कर लिए हैं, किचन को भी क्लीन करना है। तो बस यही काम है, जब पतिदेव यहाँ होते हैं तो उनकी सेवा करनी होती है, जब पतिदेव चले जाते हैं तो घर की सेवा करनी होती है, घर की सफाइयाँ एंड ऑल सब कुछ करना होता है। तो आपके साइकोलॉजिकल इश्यूज़ को लेके, स्ट्रेस इश्यूज़ को लेके बहुत सारे क्वेश्चन थे, तो उनमें से कुछ क्वेश्चंस का, कमेंट्स का मैं आंसर दे रही हूँ। सबसे पहले मुझे आ, आराधना त्रिवेदी जी ने पूछा था कि आप जो भी दवाई ले रहे हो, क्या एलोपैथी और होम्योपैथी दोनों में से दिमाग के लिए कौन सी दवाई बेस्ट है? तो जो मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है उसमें से होम्योपैथी की मेडिसिन जो है वो बेस्ट रही है, क्योंकि एलोपैथी की मेडिसिन आपको बहुत ज़्यादा नींद दिलाती है। हाँ, नींद आपके लिए ज़रूरी है, लेकिन आप फिर उस तरह से घर का काम नहीं कर सकते हो, आपके बच्चे का काम नहीं कर सकते हो, वो दवाई आपको लथार्जी सी बना देती है। और दूसरा, बहुत सारे गायनी के इश्यूज़ हो जाते हैं। अगर आप आगे अपना फ्यूचर में अभी आप कंसीव करना चाहते हो, बच्चे की प्लानिंग करना चाहते हो, फिर भी आपको कोई स्ट्रेस इश्यूज़ हैं, तो मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से ये बताऊंगी आपको कि एलोपैथी की मेडिसिन उस हिसाब से ना लें, वो थोड़ी सी प्रॉब्लम जो है वो क्रिएट कर सकती है। और यहाँ पे मैं बना रही हूँ बैंगन फटाफट से, और भरता टाइप बैंगन बनेंगे ये। तेल, हींग, ज़ीरा, प्याज, हरी मिर्च, टमाटर डाल के उनको पका लेना है। फिर बैंगन छोटे छोटे कट करके डाल देने हैं और उसके बाद हम इसमें नमक डाल देंगे। नमक डाल के हम फिर इनको ढक के पकाएंगे और जब तक ऑलमोस्ट सब्जी पक जाती है फिर हम इसमें हल्दी और मिर्च डालेंगे। बहुत ईजी सी बना रही हूँ। तो एक और कमेंट आया था कि क्या ये बीमारी ठीक हो सकती है? तो जी हाँ, ये बीमारी ठीक होती है, लेकिन ये बीमारी आप लगा लीजिए जैसे आपको थायराइड होता है या आपको शुगर हो गई है तो आपको कॉन्टिन्यूस दवाई लेनी पड़ती है पहली बात, और उसका टाइम टाइम पे ध्यान रखना पड़ता है। उसी तरह जब आपको ये बीमारी हो जाती है तो आपको टाइम टू टाइम ध्यान रखना होता है। आपको खुद ही बहुत सारी चीज़ें समझनी होती हैं कि आपको किस इशू की वजह से आपका जो दिमाग है वहाँ फंस रहा है, उन चीज़ों से आपको दूर रहना है। तो बिल्कुल ही मेरा जो तीन साल का इस बीमारी चलते एक्सपीरियंस हो गया है, तो अब मुझे बहुत सारी चीज़ें समझ में आ गई हैं। मुझे खुद पता चल जाता है कौन सी चीज़ मुझे ट्रिगर कर रही है, कौन सी प्रॉब्लम क्रिएट कर रही है, कब मेरी ये बीमारी दोबारा से जाग रही है। हाँ, मैं कॉन्टीन्यूसली इसकी दवाई बिल्कुल नहीं खाती हूँ। हाँ, अपने पास रखती ज़रूर हूँ, क्योंकि कब ये स्टार्ट हो जाए आपको बिल्कुल नहीं पता, आपको इसका ध्यान रखना ही पड़ता है। और यहाँ पे मैं सुबह की तैयारी में लगी हुई थी। मैंने जिमीकंद को छीला, उसको धो बना के अब मैं कट करके इसमें नमक डाल के रख दूँगी, ताकि जो भी इसमें वो होती है ना, क्या होती है, गले को लगता है ना ये, तो इसका सारा निकल जाएगा। और हाथ में तो बहुत चुभता है यार, चींटियाँ सी काटती हैं जब मैं इसको काटती हूँ। ਪੰਜਾਬੀ ਜਿਹਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਪੰਜਾਬੀ ਜਿਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ I think ਕੰਡ, ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਕੁਛ वर्ड ਕਹਿੰਦੇ ਆ। तो मैं इसको अब कट करके नमक लगा के रख दूंगी ताकि इसका सारा पानी निकल जाए, और उसके बाद फिर इसे धो के सुखा के जो है वो फ्राई करके रात को ही रख लूँगी, ताकि सुबह जो है वो ईजी हो जाए, क्योंकि ये हरित्वी की फेवरेट फेवरेट वाली सब्जी है और मुझे भी बहुत पसंद है। मटर डालो, अच्छी सी सब्जी बनाओ, टेस्टी सी बन जाती है। तो और भी बहुत सारे कमेंट्स हैं, वो टाइम टू टाइम मैं आपके साथ डिस्कस करूंगी। बस आपको ये चीज़ बोलना चाहूँगी कि भगवान अगर दुख देता है ना, उसको सहने की हिम्मत भी खुद ब खुद दे देता है, तो आपको खुद ब खुद पता चल जाता है, डरना बिल्कुल भी नहीं है। हाँ, मैं किस चीज़ से लेके एक्टिव रहती हूँ, मैं जस्ट because of my बेटी। अगर आपकी औलाद है ना तो आपको एक्टिव रहना ही पड़ेगा। उसी की वजह से मैं ठीक भी होती हूँ, उसी के बारे में सोच सोच के एक्टिव भी रहती हूँ, अपने आप को डल नहीं होने देती हूँ।
इनको मैंने नहला दिया है।
और ऊपर वाला मैंने सेम डाला है, बाकी सारे कपड़े तो मैंने धोने के लिए आपको पता ही हमेशा मैं नीचे फेंकती रहती हूँ। हीटर मैंने इनके लिए स्पेशल लगाया था बाबूजी के लिए कि नहा धो के ये अंदर ही बैठेंगे और मेरा खाना हो गया, बस हरित्वी का खाना रहता था क्योंकि ये कुछ पता नहीं कौन सा एक्सपेरिमेंट कर रही है नया। तो उस वजह से she said कि मुझे अभी नहीं नहाना है तो मैंने फिर खाना वाना खा लिया और किचन की थोड़ी सी मैंने क्लीनिंग की और अभी फिर से इनको खाना नहीं खाना और यार ये घड़ी ख़राब हो गई है मेरी। वो एक्सपेरिमेंट नहीं हुआ आपका?
वो सूखा ही नहीं।
सूखा नहीं अभी? अच्छा एक मिनट मम्मा हैंड वॉश करके खाना लेके आती है फिर।
वो एक्सपेरिमेंट था ही नहीं कोई।
नहीं जो आप बना रहे थे बोल रहे थे ना मेरे को नहाने के बाद दो मिनट वो करना है क्या है वो?
वो वो मैं ना सोच रहा हूँ कि कि क्यों ना घर पे पोस्का कलर का एक मार्कर बना के देखा जाए।
हम्म हम्म। ओह वो ठीक है फाइन।
पर वो अभी तक सूखा नहीं है।
ओके तो अभी आपको टीवी देखना है?
हाँ जी। आज कौन सा डे है?
ओके। डे वेडनेसडे तो अभी मैं हरिथवी को खाना दूँगी क्योंकि इनका एक्सपेरिमेंट जो है वो
मम्मा वो मेरा रिमोट पकड़ाना।
रिमोट टीवी का। वो जो भी ये कर रहे थे अभी, वो she said के मम्मा अभी वो हुआ नहीं है। तो मैं इनको खाना देने के बाद मैंने ऑयलिंग की थी आज सिर में क्योंकि मुझे हेयर वॉश करना है और मैं आजकल हेयर वॉश जो है वो रात को करती हूँ क्योंकि इस दिन में बहुत ठंड लगती है और मुझे फिर प्रॉब्लम होती है क्योंकि मुझे ट्वेंटी फोर आवर्स फीवर रहता है। तो फिर उसमें थोड़ा सा ऐसा होता है कि सिर फिर दुखता है। और पीछे वॉशरूम अभी बहुत गंदा है, मैंने सोचा अभी हेयर वॉश करने के बाद इसे धोऊँगी। किचन ऑलमोस्ट सेट है मेरा। ये मैं क्या कर रही हूँ, बैक कैमरा से आपको दिखाती हूँ ना ऐसे। मेरा दिमाग ख़राब हो गया, मैं पता नहीं क्या करती रहती हूँ। मैं ना थोड़ा टाइम लगेगा मुझे ट्रैक में आने में। तो ये मैंने जिमी कंद जो है वो धो के सूखने के लिए रखा है ताकि इसका एक्स्ट्रा पानी निकल जाए। पहले मैंने इसे नमक वाले पानी में रखा था ना, तो फिर इसे फ्राई करूँगी और हरिथी का भी खाना लगाती हूँ। गाइस मुझे आपसे एक आ, कुछ बातें भी करनी थी। अभी मुझे बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि आपका ब्लॉग प्रॉपर नहीं है आप तो बात फ्रेंड्स कुछ ऐसी है कि क्लियर नहीं आ रहा होगा, चलो आपसे बात ही करनी है मुझे। बात कुछ ऐसी है कि अभी मैं ट्रैक पे आ रही हूँ तो धीरे धीरे शूट कर रही हूँ, उस तरह से नहीं हो पा रहा है। आ, लेकिन ऐसा होता है ना बहुत टाइम बाद हम जो चीज़ शुरू करते हैं तो थोड़ा सा टाइम तो लगता ही है। तो मेरा फेस बहुत ही ख़राब हो चुका है। <laughs> चलो कोई बात नहीं, बहुत सारे कमेंट्स आपके हैं, उसके लिए मैं एक अच्छा सा वीडियो पाँच छः मिनट का बना के आपके साथ बात करूँगी, लेकिन दो कमेंट्स का मुझे जवाब देना है। मुझे एक कमेंट बड़ा रेगुलर आता है कि आप डीमोटिवेट मत होइए या डिप्रेशन एंड ऑल के बारे में आता है। तो ये चीज़ें मुझे भी पता है, मैं आपको बहुत मोटिवेट अपने आप को रखती हूँ, लेकिन जब आपको बीमारी हो जाती है ना तो उससे पीछा छुड़ाना स्पेशली this one, आप दूसरों को बोलने के लिए बोल सकते हो कि मेरा डिप्रेशन ख़त्म हो गया, लेकिन वो कभी भी आपका पीछा नहीं छोड़ता है।
दूसरी बात, एक कमेंट बहुत आ रहा है, सुष्मिता करके कुछ आईडी है, वो बांग्लादेश से हैं और I don't know वो ही पर्सन है, she person है, मेल है, फीमेल, I don't know. Sushmita नाम तो चलो फीमेल का ही है। उन्होंने बोला कि आप ना बाल गीले करके टावल लपेट के ऐसा कुछ पूरा दिन का ब्लॉग डालिए। तो देखिए मेरी तबीयत ऐसी नहीं है कि मैं भाई, और मेरे सिर पे बोझ बहुत है, बच्चे को देखना है, घर को देखना है, शॉप पे मैं नहीं रह सकती इस तरह से, और मैं गीले बाल लेके तो बिल्कुल नहीं रह सकती। देखिए मैं रात को हेयर वॉश करती हूँ ताकि हेयर वॉश करने के बाद मैं कोई काम नहीं करूँगी, अगर करूँगी भी तो अंदर अंदर रहूँगी, ठंडी हवा नहीं लगेगी, नहीं तो मैं बेडरूम में रहूँगी जहाँ पे हीटर लग रहा है, पूरा गर्म है, ताकि मेरा सिर फटाफट से सूख जाए। दूसरी बात, मैं, मुझे ये चीज़ पसंद ही नहीं है कि नाइटी में पूरा दिन उस तरह का व्लॉग, मुझे वो चीज़ अच्छी नहीं लगती, वो मुझे कुछ अलग वे में साउंड किया, I don't know, mind मत कीजिएगा, पर मैं वो चीज़ नहीं कर सकती क्योंकि I am a very सेवो, मुझे सर्वाइकल है, ये है वो है, हेडेक, मैं नहीं वो चीज़ बर्दाश्त कर सकती कि टावल लपेट के पूरा दिन घूमो। और I don't know मैं कुछ और कहना चाहूँगी इसके बारे में। और मुझे क्या आपसे बात करनी थी, क्या बात करनी थी मैं भूल गई। चलिए ऋतिक को खाना देती हूँ, मैं भूल गई मैं क्या बात कर रही थी, सॉरी। ऐसा ही है, बीमारी ऐसी ही है, दुखी हो गई हूँ इस बीमारी से मैं। ऋत्विक को खाना देने के बाद मुझे करना है हेयर वॉश, और अब कुछ नहीं करना, थक गई हूँ। मैंने आज होब अपना बहुत टाइम बाद जो है वो साफ़ किया है अच्छे से अच्छे से। अदरवाइज़ रोज़ जो झाड़ू पोछा वाली आंटी जो आते हैं वही साफ़ करते हैं, लेकिन मुझे ऐसा है जब तक मेरा हाथ ना लगे मुझे तसल्ली नहीं आती, तो वो करके गई हैं, तो I am happy now. और फटाफट से ऋत्विक को खाना दूँ।
और बस इसी के साथ मैं लेती हूँ आपसे विदायगी। बहुत मुश्किल से रूटीन में वापस आ रही हूँ, बस भगवान करे रूटीन में रहूँ। तो ये आज की क्लिप है जो मैंने यहाँ पे जोड़ दी। और यहाँ पे हरिथवी और ज्योति दोनों पढ़ाई कर रही हैं क्योंकि दोनों के एग्ज़ाम हैं। ज्योति के प्लस टू के एग्ज़ाम हैं, हरिथवी के अभी यूटी टेस्ट हो रहे हैं, अभी उसके फाइनल एग्ज़ाम नहीं है। और ये छोटा सा लुक मेरी शॉप का है। Thank you very much for watching us. Channel को सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करिएगा। अपना सपोर्ट मुझे इसी तरह से देते रहें।